वेल्कोम बग टो नाल एचनल अर्शनास क्रेटिविटि तो फ्रेंट्स दिवा बोली आने वाली है दिवाली में बोलने वाली थी होली आने वाली है तो थंडी के मौसम में तो जालते ही है कि कि इतने सारे कपड़े निकलते हैं और होली आने वाली है थंड जाने वाली है तो हमें क्या करना है अपने जितने भी स्वेटर है ब्लांकेट्स है सब को साफ सुथरा करके उसके थोड़ी सी घर की साफ सफाई भी कर लेते हैं तो यह जो मेरा कालीन है यह काफी ज़्यादा गंदा हो रहा है तो मैं इसको भी यहां से हटाऊंगी और फिसको साफ करूंगी और थोड़ा बहुत घर में जाला भी लगना जाले भी लगे हुए हैं तो जालो को भी हटाना है ठंड के मौसम में तो जाला निकाला नहीं दिवाली में सफाई की थी और दिवाली के सफाई के बाद फिर पापस धर गंदा हो गया तो पूरिष ठंड तो हम लोगों ने जाला सफफाई की नहीं और हम लोग यहां थे भी नहीं बच्छों का स्कूल बंद हो गया तो हम लोग एंपी चले गया थे अब वहां से हम लोग हैं तो यहां सफफाई भी करना होगा यहां घर काफी ज़्यादा काफी ज़्यादा तो नहीं लेकिन फिर भी गंदा हो रहा है तो होली में ऐसे भी लोग साबसफाई करते हैं अपने घरों की तो उसे भी मुझे भी अपना घर को साबसुत्रा करना होगा तो चलिए आपके साथ मैं सेयर करती हूँ कि मैं ठंड खतम होने वाली है तो क्या-क्या करूंगी क्या-क्या छोटे-छोटे अरेजमेंट करती हूँ हर कोई करता होगा मेरे क्याल से तो चोटा-छोटा काम कर लेने से घर जो है वो साबसुत्रा दिखता है आपके घर में चोड़ा बहुत भी समान है तो उसको भी आप अरेंज करके रखिए साबसुत्रा करके रखिए तो घर अच्छा लगता है मेरे घर में कोई ज्यादा कुछ खास समान नहीं है लेकिन जो है उसी को हम साबसुत्रा करेंगे अच्छे से जमाएंगे रखेंगे बहुत सारे और टे हमिस्टर होजाता है तो कमरों के हिसाब से ब्ला Rs लैंकेट बहुसरा अथी हो जाता है तो सबको मैं साबसुत्रा करके जमाके रखुंगी तो वहांकरेंगे चलिए योडियो में आगे बने रहें और देखिएए कि मैं क्या-क्या करती हूं प्टाई प्रफ़ने तुद कर दो है कि भी टोड़ने तुद को जँ दो, नदाँ माध देवे मुषी जगाई जगा हुआ प्रपर अज़ने सूँ को जब कर दोछाई प्रच़ने के लाग़ने कि अप प्रवीर को उटुऑ है कि नदे दोते ही बत्राउ को प्रहुूर्णत प्रहुचर भप लुद लड़ भी भी की लड़ बत्राओ झाल स्कूल्र्ण स्कूल्र्स स्कूल्र्स पास समय सिर्फचो क स्कूल्र्स झाल स्कूल्रस बखवस यजसे लुए अजसे लुए खुड़े रगका एंगा और शो कोई भासा उसकोई आख लुए सा घुजने कोईस लुए कि अब आपके नहीं होते हैं बहुत सारे स्वेटर हैं वह हमारे काम के नहीं होते हैं छोटे हो जाते हैं थोड़े पुराने हो जाते हैं ज्यादा थे स्वेटर छोटा हजाता है बच्चों का तो उनको पिर मैं अलग करके निकाल दूंगी बच्चे पहन नहीं रहे हैं तो फिर कोई काम का नहीं है और फिर इंस्ट्रेटर को मैं किसी गरीब को दे दूँगी तो उनके भी काम आ जाएगा और अपने बच्चे उसको पहन भी नहीं रहे हैं बहुत सरे जो इनर हैं वो भी पुराने हो गए हैं छोटे हो गए हैं तो उनको वगत बच्चे पहनेंगे नहीं तो मैं उनको साइट करके निकाल दूँगी और किसी जरुवत मंद को दे दूँगी तो उनके भी काम आ जाएगा है ना जो हमारे काम कर नहीं है ऐसे ही पड़ा हुआ है और अच्छी स्थिती में है तो किसी जुरतमंद को दे देना अच्छी बात होती है है ना फ्रेंड्स जिदके पास बहुत सारा पैसा होता है पैसे वाले लोग होते हैं उनको तो अच्छे-च्छे कपड़े दान करने चाहिए अजरो मिदल-ख फैमली एकदम एफ-नियू तो दान नहीं करते हैं अभी तक मैंने किसी को एफ-नियू द्यान नहीं किया है हमारे काम करना ही होता है जो च्छोटा हो जाता है कि उसको मैं किसी जवत मन्द को दे देती हूं जो हमारे धर काम करने आती हैं उनको अच्छा इन सब यूज हो जाता है जो हमारे फुराने कपड़े हैं जो छोटे हो गये हैं उनका यूज हो जाता है उनका काम काम आ करें जब होगा तो नए कपड़े दान करेंगे फिलाल पुराने कपड़े ही जुरतमंद को दे देंगे तो वो भी दुआ देंगे हमको कि यह देखिए यह हाथ का बनाया हुआ है देख रहे हैं यह मेरी मम्मी ने बनाया है हाथों से जुआ है अब मैं भी बना लेती हूं जोटा मटा यह मेरी माम ने बनाया है तो यह ध़ंडी में अच्छा यह गरम करता है रहा इस अब अर्व इसा बॖ़्यर से बांदन लेते हैं यह मारी भीहार में बहुत खन्ण पढ़ती है तो यह गरम करता यह और मैं इस तरह से ऐसे करके बांग लेते हैं यह मैं मुम्मी का है यह मैं किसी को नहीं दूँगी इसको पहनू यह नहीं पहनू किसी को देने वाली नहीं मैं इसको रखूँगी हमेशा अपने साथ लेकिन बहुत सारे जो स्वेटर है वो उनको पहनते नहीं है तो उनको दे देना ही अच्छा है यह सब जो है अपने कोई पच्छा पहनेगा तो इसको मैं किसी को दे दूंगी यह सब छोटे हो गया है है तो अच्छी स्थिती में लेकिन सब छोटे छोटे हो गये हैं तो मैं किसी जुरत मंद को दे दूंगी इनको तो उनके वी काम आजाएगा अगली ठंडी अगली ठंडी इसको मैं अच्छे से सब्सक्राइब होता है तो मैं इसको अभी सब्सक्राइब के अलग से रख दूंगी और फिर उनको नेक्स्ट जब ठंडी आएगी ना तो गरीबों को दे दूंगी यह बच्चों का है इसकोल रेज का है तो यह बच्ची अब नई पहनते हैं तो इनको भी मैं दे दूंगी लेकिन इस ठंडी नहीं यह थंडी खतम हो गया और लोगडों के बढ़े से हम लोग इस ठंडी यहां रहते तो इसी ठंडी में दे देती लेकिन यहां ठीन हैं इस ठंड चलिए एए ए 20-15 साल अराम से जो हाथ से बने वे स्वेटर होते हैं वह चलते हैं तो इस ठंडी तो मैं नहीं किसी को दे पाई लेकिन अगली ठंडी आने से पहले ही मैं किसी जरुत मंद को दे दूँगी फिलाल इसको भी ने समार के रख दूँगी अलग से यह सब मेरे पहनने वाले स्वेटर हैं तो मैं इनको रख दूंगी अच्छे से स्वेटर स्वेटर एक जगा रखोंगी और यह सब टोपा टोपा एक जगा रखोंगी देखें यह टोपी भी मेरी मम्मी ने बनाया है मेरे बेटे के लिए बनाया था बेटी के लिए बनाया था सुरी देखें किता सुन्द है मेरी मम्मी को यह सब बनाने में बहुत अच्छा लगता है मुझे भी अच्छा लगता है मैंने भी बहुत सारे स्वेटर बनाया है पहले तो मेरा इंजर्ष्ट नई था स्वेटर बना मेरी मुम्मी के हाथों का यह सब यहादगार में रखने वाली से अपने हाथों से यह बनता है यह सब उन्हों कहार SM battling यहादगार में रखने वाली से शन्हीं फुश्च यह देखिए मैंने मैंने अपने हाथों से एंपी में भावी लोग से पूश पूश के बनाया है थोड़ा बहुत मैंने उनसे पूश पूश के बनाया मुझे बस उल्टा सीधा बनाने आता है स्वेटर ज्यादा मुझे कुछ नहीं आता हां को बता देते हैं तो मैं उनसे पूश पूश के बना लेती है यह देखिए यह मैंने अपने हाथों से बनाया है अपनी बेटी के लिए बनाया है कैसा लग रहा है देखिए मगर मेरी बेटी इसको नहीं पहनती जब बनाया थे तो बहुत सौक से पहनती थी आप बढ़ी हो रही है तो नहीं पहनती है देख सकते हो इतना अच्छा बढ़ाया मैंने मोटे उनसे लेकि मेरी बेटी अब नहीं पहनती है इसको यह बहुत गरम है तो मैं इसको दे दूँगी किसी को यह मैंने मोजे बनाए है और अट फंस पाइटें हृ ऐख है क्योंस होती है मतले दीकियों जी मैं रही आपके साथ मेंडियी को यहांड़ा दुब ग मतलडलियों और धूंभा कि लाव यह फmeल है जंड़ को कि तो आज क्यूंदॉ सेखर पारग के जमाने में बहुत कम दौस्त है मेरे और दोस्त नहीं है मैंने आपको अपना दोस्त बिनाया है सूख दुख का प्रसक्ति यह друз करोंज बहुत है अपने हाथ बनाया है अच्छा लगता है बनाया है बहुत अपने लिए बनाया है बहुत सारे मोज़े बनाया है अब अगले थंडी तो कोशिस करूंगी कि यह बून के भी आपके साथ सेर करूं अब गर्मी आगई आगे तो बनाने का मन नहीं करता यह सब ठंडियों में ही बनाया जाता है ठंडी में बैठे तो बुनाई का काम ठंडी में होता गर्मी में नहीं होता तो अगर मौका मिला तो अगली ठंडी में आपके साथ इसको बून के सेयर करूंगी ठीक है यह देखिए यह भी मैंने अपने हाथ से बनाया है बेटे के लिए एक जोड़ी बहुत सारा बनाया बहुत सारा फट भी गया यह देखिए एक जोड़ी बनाया है एक जोड़ी बनाया है बहुत साय थोड़े थोड़े एंपी में भावी लोग बहुत बनाती थी तो उनसे पूछ पूछ के मैंने बनाया है यहां दिहार में मेरे कोई भी दोस्त नहीं है फ्रेंट्स अब मेरे नए दोस्त आप लोग है सब्सक्राइब करें और 2-2 मैंने बहुत सारा मैं भी यूटूबब चैनल देखती हों बहुत सारे यूटूबअ के अच्छे खासे दोस्त है तो हो सकता है कि मेरे भी बहुत सारे दोस्त हो जाए वह मेरा वीडियो अच्छा लगेगा का आपको तो हो सकता है आप भी मेरे दोस्त बढ़ जाएं मैं बहुत सिंपल सिंपल लड़की हूं और थूं लड़की नहीं और थूं बहुत ही सिंपल मेरी भी कोशिस है कि जो कुछ भी मैं करती हूं वह आपके साथ सेयर करूं मेरा मेन मकसद है कि आपको मैं अपना दोस्त बनाओं मेरा भी इच्छा है है ये मेरे ज की बहुँत सारे सारे जो मुझे लाइक करे पसंद पापकूर करें अगर मेरा अच्छा काम रहा तो उमीद है कि अगर मेरा अच्छा काम रहेगा तो मेरे दोस्त बनेंगे जो अच्छा काम करेगा तो उसके दोस्त भी बनेंगे मैंने बीच में बीडियों बनाना बंद कर दिया था जब से करोना हुआ था तक से मैंने बीडियों बनाना बंद कर दिया मुझे प्रस्वली खुदी करोना हो गया था और करोना के टाइम में बहुत सारे प्रिय करोना को कियो बना के आपके साथ सेयर करूं हैयों एक उलते हैं परने思रो करवा मैं आप विडियों ज़्यादा नहीं बना पाती हूं कोसिस अब मेरी कोसिस रहेगी कि मैं बीडियों बना के आक के सबस्ытराइब यह पता नहीं क्यों करोना के वज़े से मन बहुत बिचलित रहता है जैसे मैं पहले कुछ रहां करती थी उस तरह से में अंसक्ष नहीं रह पा रही हूं कोशिस करती हूं कोशिस कर रही हूं कि थोड़ा अपने आपको फुस्टप करूं वो जो निगेटिविटी जो मेरे दिमाग के अंदर भर गई है उससे बाहर निकलूं झाल मेरा एक और सौक्या मेरा एक बच्पन से था कि मैं टीचर नो मैंने उसको भी थोड़ा सा कार करने की कोशिस की है एक चैनल मैंने भी काव बढ़ाने का भी एक चानल मैंने शुरू किया एक के टीचिंग क्लासेस épisode मैंने यूटूच चैनल भणाया है और मैं स्कूल में यूटूब भद गया मैंने कि अपनो खोड़ के बच्चों को पढ़ाया है कभी भी मैंने 10 से पहले 10 नाइन से पहले मैंने अपने बच्चों को कभी भी ट्यूसम क्लासिस नहीं दिया उनको मैंने खुद ही पढ़ाया है तो अब मैं सोचती हूँ कि मेरे पास क्या हुनर है क्योंकि मेरे पास ज्यादा है जो किसन भी नहीं है मेरे पास क्या ओनर है मैंने सोचा तो gardening तो करने का मेरा है ही hobby gardening के साथ gardening के साथ साथ मेरा ये भी है कि मैं कुछ career बनाऊं तो मैंने सोचा career बनाने के लिए क्यों न यूटूब पे एक और channel खोला जाए बच्चों को पढ़ाने का मैंने शुरू कर दिया है यूटूब चैनल एके टीचिंग क्लासेश मैंने बड़े माले में स्वेटर रख दिया है एक चोटवाले में इनल रख्था है और बच्चों के जैकेट रखे हैं스र एकक है स्कूल रेस आडि हैं यह बच्चों का है स्कूल ड्रेस है तो स्कूल ड्रेस और इनर में और टोपी बच्चों का टोपी इनर और इसकूल का यूनिफॉर्म का जो है जैकेट वगरा वो सब एसमें रखा है अभी और वोना बचों के बच्चों का ब्लेजर अभी लगेगा सुबर सुबर बच्चों का फिर ब्लेजर बगएरा साफ करके फिर में दूसरे प्रॉली बगारा में कुछ रखोंगी और इनको थोड़ा बहुत अभी और भोना है बहुत सारे कपड़े सब धूल गया है इनको सब्सक्राइब करके निकाल दूँगी और यह सब जैकेट्स बगारा है स्वेटर वगारा मैंने इसमें एक में रख दिया है इसमें क्या जब ठंडी आएगी ना तो निकालने में सुविधा होगा कि हमारा इनर कहां है बच्चों का स्कूल रेस कहां है तो बच्चों का स्कूल रेस का और अपना सौर टोपा और इनर मैंने एक ट्रॉली में रखा है स्वेटर वगारा मैंने एक ट्रॉली में रखा है इस तरह से अलग तो इस तरह से अरेंज करके रखने से इपधा होती है और भर भी एच्छा साफ उत्रा हो जाता है इसको रखने का एक अलब जगह है तो इस तरह से आप अरेंज करें और यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स बताना जरूर अच्छा लगें तो प्लीज लाइक करो सब्सक्राइब करो शेयर करो तब तक लिए टेक केर बूबाई